एलजेपी के संस्थापक और पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गे रामिलास पासवान को पदमभूशन दिये जाने पर उनके बेटे और पाटी के राष्ट्री अध्यक्ष चिराग पासवान भावुख हो गए चिराग ने कहा कि उनके पिता का पूरा जीवन सामाजिक नयाय दलितों पिछुणों और समाज के वंचित तबके के लिए समर्पित रहा भारत सरकार ने उनके 50 साल के बेदाग राजनितिक जीवन को पदमभूशन पुरसकार से सम्मानित किया है चिराग ने पियम मोधी के प पिछुणों की लड़ाई लड़ने के लिए समर्पित किया भारत सरकार द्वारा मेरे पिता को 51 साल के बेदाग राजनितिक जीवन के लिए पदमभूशन पुरसकार से सम्मानित किया जा रहा है प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी मेरे पिता के साथ अंतिम सांस तक खड़ के लिए राश्ट्रपती प्रधान मंतरी एवं ग्रिह मंतरी का अभार व्यक्त करता हूं लोग जनशक्ति पार्टी के हरेक सदस्य के लिए पार्टी के संस्थापक को पद्मभूशन अवार्ड मिलना अत्यंत गर्व की बात है परिवार के लिए भी यह भावुक्षन है ल इन श्रेणियों में पद्मभूशन पद्मभूशन और पद्मभूशन और पद्मश्री पुरस्कार की घोशना की इसके तहट बिहार से लोग जनशक्ति पार्टी के संस्थापक और पूर्व केंद्री मंतरी स्वर्गी रामलास पासवान को पद्मभूशन पुरस्कार द